हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बाल मुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं GyanXp. तो IT tools की पिछली क्लास में हमने स्टार्ट किया था चैप्टर नंबर थ्री। तो आइए देखते हैं आज की इस क्लास में कौन-कौन से टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चैप्टर नंबर थ्री जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे LibreOffice Writer, तो इसमें आज हम देखेंगे कुछ नए टॉपिक्स और ये टॉपिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि chapter number three LibreOffice Writer से रिलेटेड है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे आपको कई सारी नई नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो पिछले क्लास में हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था using the help, closing document, opening document, save and save as, ये सारी चीजें हम पिछली क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Page Setup, Print Preview क्या होता है, Printing of Documents किस तरह से आप डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग कर सकते हैं और किस तरह से प्रिंटिंग के टाइम में कुछ सेटिंग्स होती हैं, वो कौन-कौन सी सेटिंग है, किस तरह से करेंगे। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को PDF फॉर्मेट में सेव करना चाहते हैं तो कैसे सेव कर सकते हैं। प्लस आज हम डिस्कस करने वाले हैं LibreOffice Writer में File Menu के जितने ऑप्शंस हैं सभी ऑप्शंस को हम काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आज का सबसे पहला टॉपिक है Page Setup. अगर आप इस E-Book में देखेंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक हमारा है Page Setup और इसके बाद अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे Print Preview नेक्स्ट टॉपिक होगा। तो हम सबसे पहले Writer ओपन करते हैं। Writer कैसे ओपन करना है इस बारे में हमने पिछली क्लास में बताया था। आपको यहाँ पे सिंपली विंडो आर प्रेस करना है और यहाँ पे लिखना है एस Writer. ये शॉर्टकट की होती है और इससे आप एक तरीके से कमांड है जिससे आप Writer को डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने Writer ओपन कर लिया है। आप सबसे पहले देखेंगे File Menu के अंदर कौन-कौन से ऑप्शंस होते हैं। तो सबसे पहला मेन्यू है File Menu और इसके अंदर सबसे पहला ऑप्शन होता है न्यू। अगर आप न्यू में जाएंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट अगर क्रिएट करते हैं तो ये Writer का डॉक्यूमेंट होगा। यहाँ से आप स्प्रेडशीट डायरेक्ट बना सकते हैं, यहाँ से आप प्रेजेंटेशन बना सकते हैं, ड्राइंग बना सकते हैं, फॉर्मूला बना सकते हैं, डेटाबेस बना सकते हैं। तो यहाँ पे कई अलग-अलग तरह के डॉक्यूमेंट्स आप न्यू ऑप्शन का इस्तेमाल करके क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करना चाहते हैं तो पिछली क्लास में मैंने बताया था इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एन। अगर आप पहले से बने हुए डॉक्यूमेंट को ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस ओ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर रिमोट लोकेशन पे कोई डॉक्यूमेंट सेव है तो उसे ओपन करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। रिसेंटली जो आपने डॉक्यूमेंट्स क्रिएट किए उनमें से किसी डॉक्यूमेंट को आप दोबारा से ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप राइट हैंड साइड में लिस्ट देख सकते हैं। ये ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको मैंने पहले क्रिएट किया था, तो आप इनमें से किसी भी डॉक्यूमेंट को डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। और File Menu का अगला टॉपिक है क्लोज। अगर आप यहाँ पे Writer को क्लोज करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन का सेलेक्ट कर सकते हैं और इससे आपका जो Writer है वो क्लोज हो जाएगा। अगला ऑप्शन यहाँ पे विजार्ड्स। अगर विजार्ड्स में देखिए यहाँ पे लेटर, फैक्स, एजेंडा, ये प्री फॉर्मेटेड होते हैं। आप चाहें तो इनमें से किसी भी फॉर्मेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें एक लेटर क्रिएट करना है, एक लेटर लिखना है, तो यहाँ पे प्री फॉर्मेटेड एक फॉर्मेट मिल जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे लेटर पे क्लिक किया। अब आप देखेंगे ये फॉर्मेट हमारे पास आ चुका है। अब यहाँ से आपको कई सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि मॉडर्न, एलिगेंट, आप कोई भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्या क्या चाहिए आपको, लोगो चाहिए, सब्जेक्ट लाइन चाहिए, ये सारी चीजें आपको यहाँ से सेलेक्ट करनी है, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अगर आप चाहते हैं कि आपके द्वारा दिया गया कोई एड्रेस है वो यहाँ पे मेंशन हो जाए, तो आपको यहाँ पे वो एड्रेस मेंशन करना है। या फिर अगर आपने कहीं डेटाबेस में कुछ एड्रेसेस, नेम, इस तरीके की चीजें स्टोर करके रखी हैं तो आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। तो अभी हमारे पास कोई डेटाबेस नहीं है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले नाम लिखते हैं। जैसे हमें एक लेटर भेजना है निखिल को, तो मैंने यहाँ पे लिखा निखिल। यहाँ पे आपको एड्रेस डालना होगा, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ स्ट्रीट, तो आप उस पर्टिकुलर रेसिपेंट का पूरा एड्रेस लिखेंगे। मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे लिख रहा हूँ लखनऊ, तो मैंने यहाँ पे लखनऊ टाइप किया। सबसे पहले यहाँ पे जिप कोड डालना है, तो यहाँ पे हम कुछ भी जिप कोड ले लेते हैं। ये मैंने एक जिप कोड ले लिया। फिर यहाँ पे स्टेट डालना है, तो यहाँ पे हम यूपी टाइप कर देते हैं। और यहाँ पे सिटी डालना है, तो हम यहाँ पे एल के ओ या समथिंग जो भी आप डालना चाहे आप डाल सकते हैं, आपका जो भी एड्रेस होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फुटर में आप क्या दिखाना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो अभी हम इसको ब्लैंक रखते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पे फिनिश करना है। फिनिश करने के टाइम पे आपसे यहाँ पे इसे सेव करने के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ से एस कीजिए और इस डॉक्यूमेंट में जो भी फॉर्मेट आपने तैयार किया है ये आपको मिल जाएगा। तो आप देख रहे हैं एक लेटर का फॉर्मेट आ चुका है। इसको थोड़ा सा हम जूम आउट करेंगे तो इजिली आपको दिखेगा। ये लेटर का फॉर्मेट आ चुका है। यहाँ पे डिफॉल्ट जो लोगो था वो आ गया, आप चाहे तो इसको चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे रेसिपेंट का जो एड्रेस है वो आ चुका है। इसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट लाइन है, इसमें आप लेटर का क्या सब्जेक्ट है वो टाइप कर सकते हैं और इसके नीचे आप इसके बॉडी टेक्स्ट में जिससे रिलेटेड ये लेटर आप लिख रहे हैं उसके बारे में यहाँ पे डिटेल में से डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो ये होता है विजार्ड, जिसका इस्तेमाल करके आप लेटर्स का फॉर्मेट बना सकते हैं या फिर आप फैक्स बना सकते हैं, कोई भी एजेंडा बना सकते हैं। और अगला होता है टेम्पलेट। जैसे अभी हमने एक टेम्पलेट लेटर का तैयार कर लिया, हम चाहेंगे इसको सेव कर लें ताकि इस तरह की जरूरत अगर हमें दोबारा से पड़ती है तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे एल टी नाम से इसको हम सेव कर दे रहे हैं, एल टी वन या समथिंग कुछ किसी नाम से हम सेव कर देंगे, या फिर आप चाहें तो कोई भी पार्टिकुलर नेम लिख सकते हैं, जैसे कि माई टेम्पलेट या समथिंग। तो यहाँ पे हम इसको सेव करेंगे। सेव करने के बाद आप चाहें तो इस फॉर्मेट को दोबारा, इस टेम्पलेट को दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं। ओपन टेम्पलेट पे जाएंगे, ओपन टेम्पलेट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से माई टेम्पलेट के अंदर इसको सेव किया गया था तो उसे सर्च करना है, देखना है। तो इसको हमने माई डॉक्यूमेंट के अंदर सेव किया था, तो सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट के अंदर जाएंगे और यहाँ पे आपको माई टेम्पलेट नाम से एक फ़ाइल मिलेगी जिसको सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से हमें सर्च करना पड़ेगा माई टेम्पलेट कहाँ पे ये माई टेम्पलेट लेटर्स हो गया। इसको हम क्लिक करेंगे तो देखिए ये सेम फॉर्मेट हमें डायरेक्ट मिल जाएगा। तो इस तरह से आप कोई भी टेम्पलेट बना के खुद का टेम्पलेट सेव कर सकते हैं, उस फॉर्मेट को दोबारा से रीयूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए रीलोड करने का ऑप्शन रहता है। आप इस फॉर्मेट को दोबारा से रीलोड करना चाहते हैं या डॉक्यूमेंट को रीलोड करना चाहते हैं, जैसे कि हम ब्राउज़र में किसी वेब पेज को रीलोड करते हैं, उसी तरह से इसको भी आप रीलोड कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन यहाँ पे देखिए वर्जन। तो आप यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट का वर्जन भी बना सकते हैं। जैसे हम इसको यहीं पे सेव करते हैं, कोई भी नाम देते हैं, जैसे वी आर वन हमने नाम दे दिया, ओके किया, ये सेव हो चुका है। सेव करने के बाद अगर हम यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट के अंदर कोई बदलाव करते हैं, जैसे कि हम इसको क्लोज कर देते हैं और यहाँ पे हमने कुछ भी बदलाव कर दिया, जैसे कि हमने इस सब्जेक्ट लाइन में लिखा एल के ओ, और इसके बाद वापस हम चाहते हैं इसको सेव कर लेते हैं, सेव कर दिया। इसको अगर हमें वापस उसी स्टेज में लेके जाना है जब हमने यहाँ पे बदलाव किया एल के ओ, इससे पहले हमारा जो डॉक्यूमेंट था उस स्टेज में हमें वापस जाना है, तो यहाँ पे हम वर्जन पे जाएँगे और उस पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे जो लेटर आ रहा है उसमें एल के ओ लिखा हुआ नहीं है। तो यहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट के मल्टीपल वर्जन्स बना के उसे सेव कर सकते हैं। हो सकता है बाद में आपको किसी एक पर्टिकुलर या प्रीवियस स्टेज पे वापस जाना पड़े या डॉक्यूमेंट को आप उस स्टेज पे वापस करना चाहें, तो आप इनमें से वर्जन ऑप्शन का इस्तेमाल करके अपने डॉक्यूमेंट को किसी भी स्टेज पे प्रीवियस स्टेज पे जा सकते हैं। तो ये हो गया वर्जन। देखिए LibreOffice Writer के अंदर काफी सारे एडवांस ऑप्शंस रहते हैं। अगर आप इस LibreOffice Writer को अच्छे से हर एक ऑप्शन को समझ लेते हैं या ऑफिस वर्क से रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंटेशन होता है उसको आप प्रॉपर बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। कल मैंने सेव एंड सेव एज के बारे में बताया था, रिमोट सेव के बारे में बताया था, सेव अ कॉपी, सेव ऑल, इस बारे में हम प्रीवियस क्लास में बता चुके हैं, तो इसको दोबारा से डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। अगला ऑप्शन होता है यहाँ पे एक्सपोर्ट। तो एक्सपोर्ट जैसे मान लीजिए ये हमने लेटर टाइप किया है और इसको हम PDF फॉर्म में सेव करना चाहते हैं, तो एक्सपोर्ट के लिए आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे हम इसको PDF में सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेव कर देंगे और ये PDF फॉर्म में सेव कर लेगा। तो ये डॉक्यूमेंट हमारा PDF फॉर्मेट में सेव हो चुका है। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट ऑप्शन रहता है File Menu के अंदर, जहाँ से आप इस डॉक्यूमेंट को PDF फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। सेम यहाँ पे सेव एज मिलेगा तो आप इसको PDF फॉर्म में भी यहाँ से डायरेक्टली आप सेव कर सकते हैं, तो ये भी ऑप्शन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सेंड एक ऑप्शन होता है, अगर इस लेटर को हमें किसी को मेल करना है तो यहाँ पे आपको मेल से रिलेटेड ऑप्शंस मिल जाएँगे, आप इस लेटर को डायरेक्टली किसी भी मेल पे भेज सकते हैं। अगर इस डॉक्यूमेंट को हमें वेब ब्राउजर में कैसा दिखेगा ये देखना है तो हम यहाँ पे वेब ब्राउजर व्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये डॉक्यूमेंट हमारा किसी भी ब्राउजर पे किस फॉर्मेट में दिखेगा, कैसा लुक होगा, वो सारी चीजें आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो जैसे कि हमारा लेटर है, अगर हम इसको वेब ब्राउजर पे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का लुक आएगा।
ओके, तो ये हो गया वेब ब्राउजर व्यू। अगर हम दोबारा यहाँ पे File Menu पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं Print Preview. Print Preview की शॉर्टकट की LibreOffice Writer में होती है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ओ। तो कैल्क, Writer और इम्प्रेस इन तीनों में शॉर्टकट की आप जरूर याद रखिएगा। काफी सारी शॉर्टकट की इस तीनों में कॉमन होती हैं। जैसे कि Print Preview की जो शॉर्टकट की है Writer, कैल्क, इंप्रेस इन तीनों में कॉमन है control plus shift plus O. Print preview का हम तब इस्तेमाल करते हैं जैसे कि हमें इस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है। तो इससे पहले हम ये चेक करना चाहते हैं प्रिंट होने के बाद हमारा डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा। तो आप Print Preview ऑप्शन का इस्तेमाल करके अपने डॉक्यूमेंट को चेक कर सकते हैं कि प्रिंट होने के बाद आपको जो डॉक्यूमेंट है वो किस तरह से दिखाई पड़ेगा, या प्रिंट होने के बाद जो आपको हार्ड कॉपी मिलेगी उसमें कैसा प्रिंट आउट आएगा। ये सारी चीजें आप Print Preview फॉर्मेट में देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ से क्लोज करना है, क्लोज प्रीव्यू, और इसके बाद हम दोबारा से File Menu पे क्लिक करेंगे। अगला ऑप्शन हमारे पास आता है प्रिंट। कंट्रोल प्लस पी किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने की शॉर्टकट की होती है। तो कंट्रोल प्लस पी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करके आप प्रिंट कर सकते हैं, या File Menu पे प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करके भी आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे ऑल पेजेस अगर आपको प्रिंट करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर हमें कुछ सेलेक्टेड पेजेस को प्रिंट करना है, मान लेते हैं हमारे पास जो डॉक्यूमेंट है उसमें टोटल टेन पेजेस हैं, आप उसमें से किसी इंडिविजुअल पेज को प्रिंट करना चाहते हैं जैसे पेज नंबर फाइव, तो आप इस तरह से टाइप करेंगे। अगर आपको फाइव टू सेवन पेजेस का प्रिंट आउट चाहिए तो आपको इस तरह से लिखना है। ये फाइव टू सेवन पेजेस का प्रिंट आउट निकालेगा, मींस पेज नंबर फाइव सिक्स सेवन, ये तीन पेजेस का प्रिंट आउट आपको मिल जाएगा। तो आपको सिलेक्टेड पेज का प्रिंट आउट चाहिए तो आप इस ऑप्शन का चयन करेंगे, और अगर आपको सभी पेजेस का प्रिंट आउट चाहिए तो आपको यहां से सेलेक्ट करना है। अब हर एक पेज की कितनी कॉपीज आपको प्रिंट करनी है, यहां से नंबर ऑफ कॉपीज पे आप बढ़ा घटा सकते हैं। अगर हम थ्री कर देंगे तो जितने भी पेज प्रिंट होंगे सभी की तीन तीन कॉपीज प्रिंट होके आएंगी। और यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिया है print in reverse page order. तो अगर आप रिवर्स पेज ऑर्डर में चाहते हैं प्रिंट, जैसे कि हमारे पास टोटल सेवन पेजेस हैं, आप चाहते हैं पेज नंबर सेवन पहले आए, फिर सिक्स आए, फिर फाइव आए, फिर फोर थ्री टू वन, आप इस तरह से रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, टिक कर लेंगे। ओके, तो इस तरह से कुछ जनरल सेटिंग्स होते हैं। प्रिंटिंग के टाइम पे इन सेटिंग्स को अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज करते हैं। कुछ यहाँ पे भी काफी सारी सेटिंग्स आपको मिल जाएंगी, जिससे कि हम Page Setup करते हैं वहां भी ये सारी सेटिंग्स हमें मिलती हैं। तो इन सेटिंग्स को हम Page Setup में देखेंगे। यहाँ से पेज लेआउट भी ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे कई सारे और भी ऑप्शंस हैं। इसको हम Page Setup में देखेंगे क्योंकि ये सारे ऑप्शन सेम Page Setup में दिखाई पड़ते हैं। तो कई बार क्या होता है, हमें अपने Page Setup को चेंज करना होता है, अपने हिसाब से उस पेज का सेटअप करना होता है, उसको कस्टमाइज करना होता है। तो यहाँ पे देखिए प्रिंटर सेटिंग एक ऑप्शन दिया हुआ है, आपको यहाँ से प्रिंटर सेटिंग से रिलेटेड कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। जैसे प्रॉपर्टीज पे क्लिक करते हैं यहाँ पे तो सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन है, जैसे कि आप यहाँ पे मल्टीपल प्रिंटर्स आपके लैपटॉप के साथ कनेक्ट हैं, डेस्कटॉप के साथ कनेक्ट है, तो यहाँ पे उनकी लिस्ट होगी। आप किस प्रिंटर के माध्यम से अपने डॉक्यूमेंट का प्रिंट निकालना चाहते हैं उस प्रिंटर को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। जैसे हमें एचपी का प्रिंटर हमारा कनेक्टेड है, इसके माध्यम से हमें प्रिंट निकालना है तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे। प्रॉपर्टीज में जाके कई सारी चीजें और भी चेंज कर सकते हैं। जैसे आप black and white print out निकालना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। अगर आप प्रिंट आउट कलर फॉर्म में निकालना चाहते हैं तो आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। अगर हम लेआउट में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए हमारे पास दो तरह के ओरिएंटेशंस होते हैं, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। तो आप देख सकते हैं डिफॉल्ट क्या होता है, पोर्ट्रेट होता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि LibreOffice Writer में डिफॉल्ट पेज ओरिएंटेशन क्या होता है, तो डिफॉल्ट पेज ओरिएंटेशन होता है पोर्ट्रेट। आप चाहें तो इसको लैंडस्केप में भी चेंज कर सकते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे लैंडस्केप ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, आप देख सकते हैं इसका जो शेप है वो चेंज हो चुका है। और अगला ऑप्शन नीचे दिया हुआ है प्रिंट ऑन बोथ साइड। अगर आप पेज के दोनों तरफ प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इसको सेट कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। तो पेज के दोनों साइड में, फ्रंट और बैक दोनों साइड में प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। पेज का ऑर्डर क्या रखना चाहते हैं, बैक टू फ्रंट या फ्रंट टू बैक, आप यहां से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। पेपर पर सीट कितने होने चाहिए, मींस एक पेज पे, मींस एक सीट पे कितने पेज का प्रिंट आउट चाहते हैं। तो एक पेज का चाहिए तो आपको यहां से वन सेलेक्ट करना है। अगर आपको फोर पेजेस का चाहिए, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे चार पेजेस को हम एक ही सीट पे प्रिंट कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया है फोर, तो वन टू थ्री फोर इस तरीके से आपको दिखाई पड़ रहा है। ये कुछ बेसिक सेटिंग्स होते हैं जिनको हम प्रिंटिंग के टाइम पे सेटअप करते हैं, चेंज करते हैं। ओके, इसको हम करते हैं कैंसिल और देखते हैं अगला ऑप्शन क्या है। तो ये हो गया प्रिंटर सेटिंग, इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर। तो डिजिटल सिग्नेचर क्या होता है इस बारे में हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। जैसे हमने ये लेटर टाइप किया, हम ये लेटर किसी को भेजते हैं, तो अगर हम किसी को हार्ड कॉपी में भेजते हैं तो यहाँ पे नीचे हम साइन कर देते हैं, ताकि जब ये लेटर उसको मिलता है तो उसे पता चलता है कि मैंने इसको ऑथेंटिकेट कर दिया है साइन करके कि ये मेरे द्वारा भेजा गया लेटर है। लेकिन अगर ये लेटर आप मेल के थ्रू किसी को भेजते हैं तो वो कैसे ऑथेंटिकेट कर पाएगा कि ये आप ही ने उसे मेल किया है। तो यहाँ पे हमें डिजिटल सिग्नेचर ऐड करना होता है। तो अगर आप File Menu पे जाएंगे तो यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर के एक ऑप्शन मिलता है। सबसे पहले हमारे पास एक डिजिटल सिग्नेचर क्रिएटेड होना चाहिए, उसके बाद ही हम इसको यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपके पास कोई डिजिटल सिग्नेचर है तो आप यहाँ से पहले उसे सेव करेंगे, क्रिएट करेंगे और उसके बाद ही यहाँ पे आप उस सिग्नेचर को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास अभी कोई भी सर्टिफिकेट मैनेजर एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं है, ना ही मैंने किसी भी प्रकार का कोई भी सर्टिफिकेट क्रिएट किया है ऑनलाइन। तो आपके पास पहले सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसके बाद ही आप यहाँ पे उस सर्टिफिकेट को इस डॉक्यूमेंट के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं।
तो सर्टिफिकेट के लिए कई अलग-अलग सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं जहां पे आप अपना सर्टिफिकेट पहले जनरेट करेंगे, उसको डाउनलोड करके आपको अपने सिस्टम में रखना होगा। उसके बाद आप अपने डॉक्यूमेंट में कहीं भी किसी भी डॉक्यूमेंट के अंदर किसी भी लोकेशन पे अपना सिग्नेचर ऐड कर देंगे, एक ऑथेंटिकेशन हो जाएगा। जब आप उस लेटर को या उस डॉक्यूमेंट को किसी को मेल करते हैं तो वो चेक कर सकता है कि ये लेटर आप ही के द्वारा भेजा गया है। ये हो गया डिजिटल सिग्नेचर। और अगला ऑप्शन यहाँ पे प्रॉपर्टीज, जो कि LibreOffice की कुछ डिफॉल्ट सेटिंग्स होती हैं जिनको आप यहाँ से अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं, सिक्योरिटी सेटअप कर सकते हैं, ये सारी चीजें आप यहाँ से कर सकते हैं। स्टैटिक्स देख सकते हैं, आपका जो डॉक्यूमेंट है उसमें कितनी टेबल्स हैं, कितनी इमेजेस हैं, कितने पेजेस हैं, कितने वर्ड्स हैं, कितने कैरेक्टर हैं, ये सारी चीजें आप यहाँ पे प्रॉपर्टीज ऑप्शन को यूज करके चेक कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन हो गया प्रॉपर्टीज। अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एग्जिट LibreOffice, अगर आप अपने LibreOffice को पूरी तरह से बंद करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे File Menu के अंदर जितने भी ऑप्शंस हैं मैंने डिस्कस कर लिए। इन ऑप्शंस को खासतौर पे इनकी जो शॉर्टकट कीज हैं जरूर याद रखिएगा, क्योंकि मोस्टली जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो शॉर्टकट कीज से रिलेटेड पूछे जाते हैं या File Menu से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जैसे कि टेम्पलेट ऑप्शन किस मेन्यू के अंदर होता है, या फिर सीए बैच का ऑप्शन किस मेन्यू के हो-, अंदर होता है, या फिर डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन किस मेन्यू के अंदर होता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके, तो अब हम देख लेते हैं कुछ और टॉपिक। मैंने यहाँ पे Print Preview डिस्कस कर लिया। Print Preview क्या होता है, प्रिंटिंग डॉक्यूमेंट आज हमने डिस्कस कर लिया। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को PDF फॉर्म में सेव करना है तो ये भी मैंने एक्सपोर्ट ऑप्शन बताया जो कि File Menu के अंदर होता है। तो इस तरह से आज हमारा File Menu कंप्लीट हो गया और अगली क्लास में हम एडिट मेन्यू डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो 3.4 में दिए गए टॉपिक्स हैं वो एडिट मेन्यू से रिलेटेड हैं। तो LibreOffice की अगली क्लास में हम एडिट मेन्यू डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ भी कई सारे यूजफुल ऑप्शंस होते हैं और कई सारी शॉर्टकट कीज हैं जिनको हम अगली क्लास में प्रैक्टिकल के साथ बताएंगे। तो ये एक E-Book है जिसको मैंने हिंदी में लिखा है। ये IT tool m1r5 के लेटेस्ट New Syllabus पे बेस्ड है। इसमें काफी सारी चीजें आपको डिटेल में मिल जाएंगी। यहाँ पे जो भी स्नैपशॉट्स हैं वो काफी सारे स्नैपशॉट्स मैंने ऐड कर दिए हैं। तो आप चाहें तो इस E-Book को ले सकते हैं। ये E-Book हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे अवेलेबल है। आप चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है जहां से आप डायरेक्टली इस E-Book को ले सकते हैं। अगर आज की क्लास से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और उम्मीद करते हैं आज काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारी कोई लाइव क्लास या लाइव टेस्ट स्टार्ट होता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और Python m3r5 की भी क्लासेस स्टार्ट हो चुके हैं, काफी सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। तो अगर आपने Python की वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके m3r5 Python नाम की एक प्लेलिस्ट है जहां से आप प्रीवियस सभी क्लासेस के वीडियोस देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.